सिंग्रोली जले के चुतरंगी जन्पद अंतरगत ग्राम पंच्राद देवगाओं के ग्राम ओडागी में बड़े ही धुमधाम से अन उच्छव अन योजना अंतरगत निशुल कराशन वित्रन का कारिक्रम किया गया ग्राम पंच्राद देवगाओं के ग्राम ओडागी में शास के उच्छत मूल्य की दुकान पर प्रदान मंतरी गरीब कर लियान योजना अंतरगत हमारी देश के यश्यस्वी प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी मदर प्रदेश के मुख्य मंतरी शवराल सिंग चोहान की को एक एतिहासिक कारिक्रम की रूपे संचालित किया गया इसी कड़ी में ग्राम पंचेत देवगाओं के उच्छत मूले की दुकान पर कारिक्रम के मुक्ख्याती थी भारती जंदबाटी के उर्जवान कारिकरता अजय दुवेदी ने ग्रामिनों को संबूदित करते हुए उन्होंने देश में चलग रही गरीब कल्यार योजना अंतरगत सारी योजनाओं से विस्तार पूर्वक उपस्थिद ग्रामिनों को अवगत कराया ततपशात श्री दुवेदी ज्री के कर कमलू द्वारसो पात्र लाभारतीयों को पांच केजी राशन बैग वित्रन किया उक्तकारी क्रम की संचालन में आज की नोडल अधिकारी विनो धर ग्राम पंचायद सची सगुंदास विश्व कर्मा सेल्समान संग्राम सिंग सहायक सची बुद्धिमान यादर सहेत सेकडों की तादात मी ग्राम में उपस्थित रहे हैं है मैं स्वाघत बंदन अभिणंदन करने हमारे बीच में आए हुए आज प्रदान मंत्री गरीब कल्याण योजना अंतरगत अन उस्तों कारिकरम पूरे मत्ध प्रदेश में बहुत ही हर्सों उल्लाज के साथ एटीहासी ग्रूप से मनाया जा रहा है इस योजना के अंतरगत हमारे एसेश्वी प्री आदर्णी नरेन दामोदर रास मोदी जी माह अप्रेल से नवंबर तक आप लोग जितना रासन प्राप्त कर रहे थे प्रतेक महीने में पात्रता प्रची के अन्वार उसके अतरिक्त एक महीने का मुप्त में रासन माह अप्रेल से नवंबर तक हमारे असेश्वी प्रधान मंत्री जी के अगवाई में हमारे आदर्णी मुख्य मंत्री स्री सीवराज सिंग चौहान जी द्वारा आप लोगों को वितरित करवाया जा रहा है इस योजना का मुख्य उत्यसिया है विगत दिनों में हमने देखा है कि कोरोना रूपी बैस्विक महमारी की बज़ा से हमारे देश को बहुत बड़ी छत पहुंची है उस छत की भरपाई तो हम लोग नहीं कर सकते हैं लेकिन हमारे मोदी जी का इस अपना है कि हर गरीब व्यक्त को भोजन भी चीवन भी और सम्मान भी जरूरी है कितनी भी विसम परिस्तिती आ जाए लेकिन इन तीन चीज की कभी कमी किसी चीज को नहीं होनी शहिए कि इसी उम्मीद के साथ हमारे मोदी जी ने हमारे देश के जितने पात्रहित ग्राही थे उसके अलावा भी जिनका अभी तक किसी कारण बस पात्रता पर्ची नहीं बन पाई थी उनको भी एक अस्थाई पात्रता पर्ची जारी करके अपने पांच महिने का रासन उपलब्द कराने का प्रयास हुआ है अभी तक जीनको किसी कारण बस पात्रता रहा है वो अपना मूल रिकार्ड लेकर हमारे पास आए निंस्तंकोच अपनी समस्या बताएं हम आपकी समस्या आपके ही अमूल्ब्द से बनाय हुए विधायक आदाणी श्री अमर सिंग जी आपके ही अमूल्ब्द से बनाय हुए सांसर श्री मति रिदी पाठाप की बात प्रदेश तक पहुचाएंगे और आप लोगों को भी हम राशन उपलब्द कराने का पूरा प्रयास करेंगे भाईयों बहलों आज इस प्रदान मंत्री जीवारा भेजे गए आपके इस आप